आज मैं आपके सामने यूटूब लेक्टर स्रीज लेकर हजिर हुआ हूँ और इस चैनल का शुरू करने का मेरे मकसद सिर्फ इतना है कि आप लोग जो कि इस वक्त यहां मौझूद होते और अपना एकेडमिक शेशन जो आपका था वोग जारी रहता आप अपनी पड़ाई जारी रखते है लेकिन कुछ हालात ऐसे बने हैं कि पुरे मुल्क में लागडाउन की हालत पैदा हो गई है लेकिन आप बताईए या हम सोचें क्या हम घर पे बैठ करके अपने अवकाद को अपने टाइम को अगर हम अपने ना इस्तमाल करें तो क्या यह हम अपने शख्सियत के लिए अपनी परसनार्टी के लिए हम अच्छा कर रहे हैं बिलकुल नहीं हम यह लगए गयार हम अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं तो दोस्तों, स्टुरेंट्स, मेरे जहन में बात आई कि क्यों ना हम वही लिक्चर जो आपको किलास में देते थे, क्यों ना हम यूटूब के जरिये से मैं आपके वहां पहुंचा सकूँ, आप जिस जगह पर हैं या अपने पैरेंट के साथ आप जिस मकाम पर मौझूद है यही मेरे में मकसद है इस यूटूब चैनल शुरू करने का, ताकि आपके पढ़े मतासिर नहों और जब आप एक्जाम का वक्त आए, तो आप असानी से एक तो एक्जाम का पेपर लिख सकें, और दूसरा यह है कि आपके अंदर सलाहियत पैदा हो सकें, इसकिल डेउलप ह इसलिए एक बात मैं आपको बताओं मिसाले तोर पर, कि जैसे एक मजदूर है, वो उससे कह देगी भाई, कि आप आठ घंटे काम करना है, और डेली करना है, दस दिन तक, अगर हम उससे यह कह दिया जाए, उस मजदूर को, कि तुम दस दिन ना काम करके, तुम एक दिन में वो आठ घंटे कर देना काम, तो वो मजदूर काम नहीं कर पाएगा, ऐसी हमारी जहनी कैफियत है, यानि कि अगर हम थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे, उसको समझेंगे, और उसको अबज़ाब करने की कोशिश करेंगे, तो हमारे जहन में माइंसेट हमारा अच्छा बनेग इसकी लाजिक क्या है, तो यही समय मकसद था, कि जो मुझे आप तक लिया क्या है, कि मैं आपको समझ लिए कि आप क्लास में मौझूद हैं, और मैं आपका क्लास टीचर, आपके सामने लेचर बेजिन कर रहा हूँ, तो आईए ज़्यादा बात ना करते हुए, हम डाट जबाएगी, तो वो है आइडिन्टिफिकेशन, यारि कि शनाख, उसी के, सभीटिंग तो नहीं कहेंगे इसे, उसी के अंडर है में, जो सिसेयम का सिल्वस है, उसके अंडर एक हैटिंग है, एक सिफिमिशन, और यह एक्जाम पॉइंट अभी से बहुँ इंपॉर्डन है, कि पास्च नमबर के कुस्चन इससे आता है, कि आप इससे क्या समस्ते है, तो आज हम बात करेंगे इसमें, इसके डिफिनेशन क्या है, यानि क्या कि डिगिंग ओड औफ, यानि कबर्स के, के अंदर से लाश को निकालना, हम इसके एक्जेक्ट, अभी इसके बारे माँ और फिर्स का objective क्या है, यानि कि ये किस कंडिशन में किया आता है, ये क्यों किया आता है, तो उसे नमबर वहने, identification, यानि शराफ के लिए, या दूसरे क्या है, establishing cause of death, कोई मर रहा है, तो इसके डेथ हुई है, उसकी वज़ा जानने के लिए, ठीक है, कि माली जे कोई इसको कुछ लोग जा रहे थे, उन्होंने बगल की रास्ते में देखा, ये कोई body पड़ी हुए थी, उसे उठा कर उन्होंने दफना दिया, लेकिन बाद में, जब वह पुलिस तक बात पहुचती है, तो वह उसको body को निकालती है, या निकलवाने के जो, उसको order दिया जाएगा खैस पुलिस के अंडर में ये नहीं होता है, बाकि वह जिस्तिक मजिस्टेट या जिस्तिक मजिस्टेट से उपर या गवर्नर ही हूपम दे सकता है, कि नाशवराई का या एक्स्विमेशन का प्रोसेस करने का, तो गर्माली पुलिस ही कोई body मिली, और उसको बाद फिर उस किसी ने मारा था इसे, या खुद अपने मौत ये मारा था, दूसरा है second autopsy, यानि कि दूसरी बास post-martem करने के लिए, उसकी ज़रुद क्यों पढ़ रही है, क्योंकि होगा क्या कि, जो है, किसी ने ये कह दिया, कि एक डॉक्टर का तरफ से, मिलीशन के खास और ये जो cases आत अटापसी करा करके, पोश्मादम करा करके, उसे या करके भरीट कर दिया है, यानि कि कबर में उसके दफन कर दिया, लेकिन उसके जो parents है, उन्होंने ये इसरार की ये जित किया, कि नहीं, असल एक जेट उसको उसको ज्यात्ती की कियी, उसे मारा पीटा गया, उसको अपनी करा कि नहीं, हमें इस फिर्च से अधालत दे, अधालत में जाने के बाद फिर उन्होंने इस चीज का दावा दायर कर दिया, कि हमें दुबारा फिर से पोस्माटम हो, और exact मौत का क्या है, उसको मालूम कोई जाए, तो उसके बाद भीट गया, इसकी बाद कीवाद की आता ह है आप मुझे परसनल कॉंटेट करिये और मैं अपके बात इसको आगे बढ़ाते हैं तो आए हम इसकी बात करते हैं इसकी definition की what is the exact definition of the exhumation okay students हम लोग तो बात कर रहे थे exhumation की आए उसके exact definition देख लेते हैं वो क्या है exhumation is defined as a lawful descent interment or digging out of a buried dead body from the grave farm medical examination यानि कि नाश को कबर के अंदर से निकालना किसलिए medical legal examination की purpose से यानि कि तिव्य कानूनी importance क्या हुआ उसकी है न क्यूं है और क्यूं क्यूं इसको निकाला जा रहा है तो उसके उसको issue एक issue आ गया है medical उसको solve करने के लिए वो body को कबर से बाहर निकाले जा रहा है इसी को कहते है एक summation अब इसका objective क्या था है यानि कि objective इसे बने बताया था आपको कि done in which condition किस condition में इसको किया किया था है वो क्या क्या condition है तो उसमें एक है identification यानि शनाखत के लिए वो किस तरह से confirming the individuality for any criminal or civil purpose arising after the burial कोई ऐसा case आ गया है जो कि civil case हो सकता है या फौजदारी का माम मुकदमा हो सकता है मामला हो सकता है कि एक issues का आ गया है जिसकी वएसे वो body को जो इसको buried कर दिया गया है ठीक है उसको बाहर निकालने के लिए कि जिसको दफन किया गया है exact जिसके बारे में कहा जा जाता है कि हाँ वो वही की वोई था और फलोण गाओं का था या फलोण जगा रहने वाला था और इस फलोण rollers के तालू रुल रखता था और उसकी है बिल्ड थी उसकी है押हियत थी इस सब को जानने के लिए ठीक है तो तो उसको क्या करते है, identification के लिए, शिनाक्त के लिए, अब नमबर दो हम देखते हैं, establishing the cause of death, यानि कि, when any fault pill is suspected, establishing cause of death, यानि कि, कुईसी की मौत हुई है, किस सबब से हुई है, उसको जानने के लिए, उसके बारे में, और तहिए करनने के लिए, क्या होता है, when a fault is suspected, यानि कि, अगर ये बताय दिया गया, कि कोई आदमी suicide करके मर गया, लेकिन उसमें ये किया गया, कि वो suicide नहीं, बलकि उसको मारा गया है, मार करके उसके हैंक किया गया है, उसने खुछ सुसाइट ने किया, उस बंदें को मारा गया, मारने के बाद उसको जो है, वो हैंग कर दिया गया था, तो जो लोग ये अमल करते हैं, वो क्या करते हैं, उसके बाद कहते हैं, हाँ सुसाइट किया उन्होंने, और हम ने फिसको दफ़ान कर दिया, तो अब उसको तो exact तो क्योंकि उसकी अभी हम आपके बताएंगे है ना क्योंकि hanging जो मैं पढ़ाऊंगा तो उसमें आपको बताऊंगा exact की जो है वो societal hanging कैसी होती है और homicidal hanging कैसी होती है तो इसके जरीए से जानने के लिए कुछ डॉक्टरों के टीम ने किया और उसने cause of death कुछ और बताई ठीक है फिर लेकिन जो मुद्ध जिसने दावा किया था कि नहीं हमें अच्छा हकीकत रिपोर्ट नहीं है हम दे कोछ छुपाया गया है हम चाहते है कि इसको डॉसरी डॉक्टर हो ना उनका पैनल हो वो उसको तो यह तीन चीज हो गई एक तो अडिटिफेशन तूसरा इस्टैबलेशिंग कॉज ऑफ डेथ और तीसरा है सिकेंड और अटॉपसी अब हम बात करते हैं इसको प्रोसीजर यानि कि इसका तरीका क्या होगा किस तरह से बॉड़ी को बाहर निकालेंगे तो उसमें आप चा वड़ी का मतलबा किया गया है तो पहले ये इंड़ंटिफाई करे जाए कि हाँ ये कबर उसी किये है माला ये अगर एकजएट आइटिफिकेशन नहीं हुआ कि कौन सी कबर है किस डेट में किस जगह पर है ना उसके किस निशान क्या है महलीग घबरिसतान किस तरह है और उ उसको क्या है कि उसका जो ऊपर का जो है फिर जो पट्रे वगरे जो लगे होते हैं और जो और चीजे कॉफिन वगरे जो होती है उसको बहुत ही है इसमूथली क्या करें उसको रिमूब कर जाएगा और रिमूब करते हुए क्या होगा कि कैमरा मैन उसके फोटोग्राफी करता पार है काहिए इस पार है कि कि को उसमें उसको अमल कर रहा है ुसको वो किसी और से उसने पैसे ले लिया हो हम भाड़िवें यह चीज नहीं था तो हम वह चीज को पयदा कर देंगे कि यह एक प開चाल क्ला है बाइक थीकर देशे इस के फोटोग्राफ सकता है सीशिए सैंदर बोट्ट ही मिल रहिए तो जम्सकाल क्लिस्के कोप कबने है और पुछ कब्लाइब यह कई सरा मैं के समय समय है और мताते अश्यमी कावा अनुक्त प्रत फ्रamıल आज करें कर लिया जाएगा further examination के लिए फिर आगे हम बात करते हैं पुरुच और क्या करते हैं के लिए अपके ही दोस्त है या आपके दोस्त है हिवाँ मेंगे तो वह उसके बाद जो है उसको दिखा यह होगा किसके अंदर में यह magistrate या corner या by the police officer वहां मौझूद होगा उसके निगरानी में ही यह अमल होगा फिर करें कि इसमें डिसिंफेक्टेंट किसी तरह का यूज़ नहीं किया जाएगा यारी कि जब बॉड़ी निकालेंगे जाहिए उसमें कीड़े वगए पलचु के होंगे अब वो डिपेंड करता है कि वो किस मौ कर दे जाए उस बॉड़ी को पर कि ताकि उसके बैक्टिरिया जो वायरेस हैं वो ना आए सके किसी और को न लग सके तो उसका पूरा एक प्रोसिजर होगा वो पूरा मेथड होगा जो लोग उसको बॉड़ी को बाहर निकालेंगे वो पूरा तरह से अपने सारी जो जैनि की कि किसी दरओ से कोई सलूर्श इस्तिमाल के जाएगा क्या कोई इस्तिमाल कि जाएगा और उसमें बायस की यह चांस्य जादा रह tinc अभ्ध करने कि नेक्स बात करते हैं, if skeletalization is advanced, then it will become necessary to dig down beside and beneath the body. अगर इस देख रहे हैं थे कि skeletalization is advanced, यह निए advanced हुचका है, यह निए कि क्या है कि उसका जो हैयत है, यह निए skeletal है, वही बागी बचा है, और जो चीजे क्या है कि गोश्ट गराए क्या है, पूरे तरह से गल चुका है, तो ऐसी condition में क्या करें कि उनने नीचे साइट से, ताकि और जो है, बोन गराए कोई deformity ना पाइद हो जाए, या उसको और fracture ना हो जाए, और बोन उसकी तूट जाए, उसको बचाने के लिए, तो नीचे साइट से उसको आहिस्ता से, बहुत ही precaution लेते हुए, उसको dig out करेंगे, या उसको उपर की तरफ बाहर निकालेंगे, फिर करेंगे, उसके आसपास की जो मिट्टी हैं, उसको भी preserve कर लेंगे, और जो छोटे मोटे चीज हैं, उसके जिसे माली ये, उसके टीथ, अगर आसपास, इसके लटन से निकल के गिर गए हैं, या frontal bone है कोई, निकल के आ गई, या कोई white bone है, side में पड़ी है, उसके body के, तो उस सब चीज़ों को क्या करेंगा, कि अपको मिट्टी सही थी, वहाँ के आसपास, जो मिट्टी होगी, उसको धाइद पूरा, उसको preserve कर लिया जाएगा, अब कहरेंगे, अगर कोई injury है, तो उसको बहुत या, carefully जो है, उसको note किया जाएगा, कि इस body में, इस जगहां पर injury, जब इसको डिग आउट कर रहे थे, उस वक्त जो शो हो रही थी, वहाँ उसको फोटोग्राफिय भी कर लिया जाएगा, और उसको note कर लिया जाएगा, कि उसके पेट में injury है, या उसके माथे पर है, या उसके chest में injury है, इन सब चीज़ों को क्या किया जाएगा, वह उसको note कर लिया जाएगा, उसको फोटोग्राफिय भी हो जाएगी, अब करें कि इन case of suspected poisoning, अब कोई ऐसा case है, इस head देकर मार दिया गया है, तो क्या है कि उसको दफन कर दिया गया, अब गर ऐसी कंडिशन में होता है, तो क्या करना होगा, तो कहरें कि विसरा इप प्रिजेंट अनिफाइबर, शूड भी प्रिजर्वर फर केमिकल एनलाइसिस, तो उसके जो विसरास है, तो उसके जो विसरास के में लिएगा है, उसके लिवर है, उसके किड़नी है, या उसका ब्रेन है, अगर माली उसमें कुछ रहे, या उसकी स्प्लीन है, इन चीज़ों को जिससे अडिनिफिक्शन हो सकता है, पॉईजन कहां कहां जा सकता है, ठीक है, उस सब चीज़ों को कंडिशन में क्या करेंगे, उस कंडिशन में, उन सब को भी प्रिजर्व कर लेंगे. अगर कारी बिसरा नहीं मवझूद है, तो क्या करें, गोस का टुकड़ा, अगर उस एरियाग कोगा, तो उसको भी प्रिजर्व किया जाएगा. अगर खेरें कि अगर मास भी नहीं मोजूद है तो उसके हेर के प्रिजर्ब किया जाएगा नेल हुआ टीथ, बोन्स, इसकिन शुड़ भी प्रिजर्ब यानि जो भी उसका पार्ट रहेंगे उसके जरी से मालूं किया जाएगा कि उसका जहर कौन सा था और किस नौयत का वो जहर था ठीक है उसको जानने के लिए यह सब चीज़ें को कलिट किया जाएगा और फिर लास्ट में हम बात करते हैं कि टाइम लिमिट फॉर एक्जामिशन की टाइम क्या है कितने एक लिमिट तक होती है इसकी अगर जो है अब जैसे मैं आपको बताऊंगा टाइम लिमिट यह को पहले सब लेते हैं कि इंडिया में कहते हैं देर इस नो टाइम लिमिट फार केरिंग आउट एक्जाम कोई टाइम लिमिट नहीं कभी बिदावा कर दिया कि हां हमारे जो रिल्टीव था उसको मार करके है निकालेंगे और इसका फिर से अधिटिफिकेशन होगा उसका और उसका एक्स्टैब्लिशिंग कॉज अव डेथ कुछ आंच के लिए करेंगे या सिकन अटॉप्सी कराई जाएगी तो यह आधालत के अटर पर ही यह काम हो दा और कहने कि और इसका फिर साल तक और तीस साल है जर्मनी में जर्मनी के अंदर और दस साल से उपर चला गया फ्रांस के अंदर तो वहां पर यह मना हो जाएगा कि आप जो है एक्सामेशन की जादत नहीं दियागी लेकिन हिंदुस्तान में यह अनलिमिटेट है अब सोच लिए तो हमारे डियर स्ट्रेंट्स यह थी हमारी एक कोशिश जो की हमारी लेक्चेर की थी अब आप लोग सामने होते थे तो उसकी अन्वह यह तलग होती थी वह पढ़ाने का अंदाज अलग होता था और यह है कि हम आपको घर बैठ के पढ़ा रहे हैं ठीक है अब इसमें वह स चैनल है वहां पर इसे सब्सक्राइब करिए और लोगों को जिखास हो अपने जो फ्रेंड्स हैं अब वो किसी भी कॉलेज के हैं उन तक मैसेज पहुंचाईए यह आप घर बैठे हैं ना सरका एक लेक्चेर आया है अपलोड हुआ है चैनल सब्सक्राइब करिए और उसको देखिये हैं हला कि इसमें कुछ वायदा बेंफिट नहीं हो रहा हैं बसमी मिठी ह sentence 성्राइब करिख हैं और उडिया हैं अच्छा से टाईम यूद हो जा है और हम पढ़ लिए थिले हैं तो हमारा सी भी पनstersडा होगा तो हमारा फ्रेया यहीं मकसद है तो अ posthramat है स अपने ख्याल लगिए अपने असपास के लोगों ख्याल लगिए ठीक है अल्ला हाफिज